मैं पिछले कई सालों से इन adhesive tapes और Hooks को काफ़ी अच्छे से यूज़ कर रही हूँ। Hello friends, welcome to our channel Women of Essence. और आज के video में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कुछ ऐसे प्रोडक्ट जो हमारे घर के ऑर्गेनाइजेशन और डेकोरेशन को करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं। घर के ऑर्गेनाइजेशन की बात करें तो हमें नेलिंग की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, पर घर में आजकल इतने ज़्यादा अच्छे अच्छे पेंट्स होते हैं कि हम हर जगह नेलिंग को नहीं कर सकते हैं। और इसके अलावा काफ़ी सारे सरफेस ऐसे होते हैं जैसे बाथरूम वगैरह में, तो वहाँ पर नेलिंग करना काफ़ी डेंजरस भी होता है क्योंकि उसमें इनर वाटर लाइंस भी जा रही होती हैं। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आजकल काफ़ी ज़्यादा चलन में आ गए हैं Adhesive hooks और adhesive tapes. मैं पिछले कई सालों से इन adhesive tapes और Hooks को काफ़ी अच्छे से यूज़ कर रही हूँ। इन एडहेसिव प्रोडक्ट्स के साथ मेरा काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों तरह का एक्सपीरियंस मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज का video. तो सबसे पहले मैं आपके साथ इस तरह के हुक का एक्सपीरियंस शेयर करना चाहूँगी। तो ये है मोस्ट पॉपुलर Adhesive hooks जो कि ट्रांसपेरेंट होते हैं और इसलिए ये दूर से देखने पर एक सीमलेस इफेक्ट देते हैं। और इन Hooks को आप हॉरिजॉन्टली या फिर वर्टिकली दोनों तरह से यूज़ कर सकते हैं क्योंकि ये सारे Hooks 180 डिग्री पर रोटेटेबल होते हैं। और इसके बैक साइड में लगी होती है एक प्रोटेक्टिव फिल्म जिसे हटाकर आपको इसे किसी भी सरफेस पर चिपकाना होता है। तो कैबिनेट डोर के स्पेस को यूज़ करने के लिए मैंने इन्हें इस तरह से कैबिनेट के डोर पर स्टिक कर दिया है। बाथरूम के एरिया या फिर वेट एरिया में इन Hooks का मेरा एक्सपीरियंस अच्छा नहीं रहा क्योंकि काफ़ी पहले मैंने अपने बाथरूम में इस तरह इस हुक को हैंग किया था और इसमें काफ़ी ज़्यादा रस्ट आ चुका है, इसलिए ये Hooks ड्राई प्लेस के लिए ज़्यादा सूटेबल हैं। और अगला प्रोडक्ट काफ़ी ज़्यादा क्यूट है और ये है कुछ decorative Hooks जिन्हें हम अपने घर के डेकोरेशन में यूज़ कर सकते हैं। और साथ ही इसके साथ कुछ ऐसी स्ट्रिप्स दी होती हैं इसकी मदद से हम इन Hooks को आसानी से निकाल सकते हैं। तो ये है काफ़ी छोटे साइज़ की decorative और ऑर्गेनाइजिंग वॉल Hooks और ये मेरे काफ़ी फेवरेट Hooks हैं। और इसके पैकिंग में आते हैं 20 क्लिप्स और उसके साथ साथ 24 स्ट्रिप्स भी आते हैं। ये एक रीयूजेबल हुक है, ये इसकी सबसे अच्छी खास बात है। इसकी strip simply double sided tape की तरह होती है। इसके एक साइड को आपको क्लिप पर स्टिक करना होता है और इसके दूसरी साइड को हमें उस सरफेस पर चिपकाना है जहां पर हम इसे लगाना चाहते हैं। तो इन Hooks को लगाना जितना ज़्यादा आसान है, इन्हें बाहर निकालना भी उतना ही आसान है। और इनकी स्ट्रिप्स को नीचे की तरफ वर्टिकली खींचकर आप इसे सरफेस को डैमेज किए बिना बाहर निकाल सकते हैं।
इन Hooks को मैंने अपने विंडो के डेकोरेशन के लिए यूज़ किया है। आप देख पा रहे हैं कि विंडो के अपर लाइन पर मैंने कई सारे Hooks को इंस्टॉल कर दिया है और किसी भी फेस्टिवल के टाइम में किसी लाइट की स्ट्रिंग को या फिर फ्लावर की स्ट्रिंग को यहाँ पर आसानी से हैंग किया जा सकता है डेकोरेशन के लिए। तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रोडक्ट की तरफ, जो है इस तरह का डबल साइडेड हुक। ये है Double-Sided Adhesive hooks जो कि मल्टीपर्पज़ काम कर सकते हैं और इसके डिस्क्रिप्शन में 10 केजी की वेट बेयरिंग कैपेसिटी इसकी बताई गई है। इस video में दिखाए गए सभी प्रोडक्ट्स के लिंक्स मैं आपकी कन्वीनियंस के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर डाल दूंगी, आप वहां जाकर चेक कर सकते हैं। और ये बने होते हैं पीवीसी प्लास्टिक के। तो चलिए देखते हैं मैंने इन्हें अपने घर में किस तरह से यूज़ किया है। तो ये है मेरा यूटिलिटी एरिया और यहाँ पर मैंने वॉशिंग मशीन के लिए एक एक्सटेंशन बोर्ड को इंस्टॉल करने का सोचा है। तो यहाँ पर मैं इस तरह के डबल साइडेड Hooks को यूज़ करके इस एक्सटेंशन बोर्ड को इस वॉल पर हैंग करने वाली हूँ। और अगला प्रोडक्ट है ये एडहेसिव स्क्रू। इसे आप एक नॉर्मल स्क्रू की तरह ही ओपन और क्लोज कर सकते हैं, बस इसमें आपको नेलिंग की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आप इसे जस्ट पीछे से पील ऑफ करके चिपका सकते हैं किसी भी सरफेस पर। तो ये हैं Adhesive Screw Hooks जो कि हमारी स्क्रू की सारी रिक्वायरमेंट को पूरा करते हैं और वो भी बिना नेलिंग के। और इनकी हेल्प से आप किसी भी तरह के रैक या फिर कैबिनेट को अपने वॉल पर आसानी से बिना नेलिंग हैंग कर सकते हैं। फ़ोटो फ्रेम या फिर किसी भी तरह के डेकोर आइटम को हैंग करने के लिए भी ये यूज़फुल होते हैं। और अगला प्रोडक्ट मेरा काफ़ी ज़्यादा फेवरेट प्रोडक्ट है और वो है ये इस तरह का डोर लॉक टेप। हमारे डोर्स या विंडोज़ में कई बार नीचे से एक चौड़ी सी स्ट्रिप छूट जाती है दरवाज़ों में, तो उस गैपिंग को फिल करने के लिए मैं इस तरह के Adhesive Tape को काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल पाती हूँ। तो ये एक डोर सील स्ट्रिप है जो कि डोर्स की गैपिंग को फिल करने के लिए डिज़ाइंड है। इंसेक्ट्स और धूल मिट्टी से बचने के लिए ये एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन है और इसे इंस्टॉल करना भी काफ़ी आसान है। तो चलिए देखते हैं मैंने अपने घर में इसे कैसे यूज़ किया है। यहाँ पर आप मेरे किचन कैबिनेट में नीचे की तरफ काफ़ी सारा स्पेस देख पा रहे हैं और इस स्पेस को फिल करने के लिए मैं इस डोर सील स्ट्रिप को यूज़ करने वाली हूँ और इसकी वजह से किसी भी तरह का इंसेक्ट वगैरह कैबिनेट के अंदर एंटर नहीं कर पाता है। और नेक्स्ट प्रोडक्ट है, ये भी एक टेप ही है जो पीछे से एडहेसिव होता है और ये एक 90 डिग्री पर मुड़ने वाला टेप होता है। इसे भी आप अपने घर में काफ़ी सारे गैपिंग्स को फिल करने के लिए यूज़ कर सकते हैं।
इस टेप को मैंने वेट और ड्राई दोनों ही एरिया में गैपिंग को फिल करने के लिए यूज़ किया है, पर ड्राई एरिया में ये ज़्यादा अच्छे से वर्क करता है। यहाँ पर मैं इसे अपने वॉश बेसिन के बैक साइड की वॉल पर यूज़ करने वाली हूँ, जहाँ पर एक अच्छी खासी गैपिंग है और उस गैपिंग को मैं फिल करने वाली हूँ। इस टेप को यूज़ करने से पहले आपको सरफेस को एकदम ड्राई करना चाहिए, अदरवाइज़ ये टेप अच्छे से वर्क नहीं करेगा। अगले प्रोडक्ट के साथ भी मेरा एक्सपीरियंस काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव रहा और ये है एक डबल साइडेड टेप और ये एक हैवी ड्यूटी टेप होता है और इसे ये एक ट्रांसपेरेंट सीमलेस टेप होता है। इसे आप मल्टीपल तरीके से काफ़ी जगहों पर यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं मैंने इसे किस तरह यूज़ किया है। इस टेप के साथ मैंने कई सारे एक्सपेरिमेंट किए हैं, जिनमें से कई सक्सेसफुल हुए हैं और कई फेल भी हो गए हैं। तो चलिए देखते हैं मैंने इसे कैसे यूज़ किया है। यहाँ पर मेरे पास एक काफ़ी बड़ा सा हुक था जो मैंने एक एडहेसिव हुक की तरह ही परचेज़ किया था, पर इसका एडहेसिव ग्लू काफ़ी अच्छा नहीं था और वो पील ऑफ हो गया है। तो यहाँ पर मैं इस टेप को लगाकर इस हुक को हैंग करने वाली हूँ और इस हुक को मैंने अपने बाथरूम के डोर पर हैंग कर दिया है और इस तरह ये काफ़ी मजबूती से यहाँ पर स्टिक हो चुका है। और इस प्रोडक्ट के डिस्क्रिप्शन में जिस तरह के यूसेज इसके बताए गए हैं, मैं उसी तरह से इसे यूज़ करने वाली हूँ। यहाँ पर मैंने इस टेप को अपने किचन वॉल पर लगा दिया है। यहाँ पर मैंने कुछ अलग-अलग कैटेगरी की चीज़ों को यहाँ पर स्टिक किया है। स्टिक करने के समय ये सभी चीज़ें बहुत आसानी से इसमें चिपक जाती हैं। इसमें कुछ चीज़ें लाइट वेट हैं और कुछ चीज़ें थोड़ी सी हैवी हैं, जैसे यहाँ पर कीरिंग और नेल कटर कुछ हैवी चीज़ें भी मैंने यहाँ पर हैंग की हैं और इसे मैंने ओवरनाइट के लिए छोड़ दिया था और नेक्स्ट मॉर्निंग चलिए हम देखते हैं इसका क्या होता है। और आप देख रहे हैं कि इस तरह के टेप में हम लाइट वेट चीज़ें तो ज़रूर हैंग कर सकते हैं, पर हैवी चीज़ों को हैंग करना काफ़ी मुश्किल है और साथ ही इस टेप के रीयूजेबल और वॉशेबल होने पर भी मुझे डाउट है। और लास्ट में अगर मैं इन Adhesive hooks के साथ अपना एक्सपीरियंस शेयर करूं तो मैं इन Adhesive hooks को टाइल वाले वर्क पर सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल पाती हूं। अगर आप इसे वॉल पर स्टिक करते हैं तो एक समय के बाद जब भी आपको इन्हें निकालना पड़ता है तो उसके साथ पेंट ज़रूर ही आता है, क्योंकि इनका एडहेसिव ग्लू काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है और आसानी से नहीं निकलता है। तो फ्रेंड्स, ये था मेरा video. I hope ये video आपके लिए हेल्पफुल रहेगा और अगर ये video आपके लिए हेल्पफुल है तो इसे आप अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कर सकते हैं। और अगर ये video थोड़ा भी पसंद आया है तो इस video को आप अपना एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। और इस चैनल पर मैं इसी तरह के बहुत सारे यूज़फुल आइडियाज़ आपके साथ शेयर करती हूँ। और आने वाले वीडियोज़ में मैं आपके साथ शेयर करूँगी अपने वो सभी एडहेसिव प्रोडक्ट्स जिन्हें मैंने परचेज़ किया है और उनमें से कई के साथ मेरा एक्सपीरियंस उतना अच्छा नहीं रहा है। तो मेरे इस एक्सपीरियंस से आपको भी फ़ायदा हो, इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सके। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट video में।